हम चर्चा करने वाले हैं ट्वेल्थ chemistry का जो ऑर्गेनिक का जो पहला चैप्टर है हैलोऐल्केन और हेलोएरीन, उसमें हम अभी चर्चा कर रहे हैं हैलोऐल्केन के बारे में। हैलोऐल्केन के कुछ रासायनिक अभिक्रिया के बारे में पढ़े हैं, तो किस किस के बारे में पढ़े हैं, तो सबसे पहले पढ़े नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया के बारे में, उसके बाद वुर्ज अभिक्रिया के बारे में, उसके बाद हम पढ़े फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, उसके बाद ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक भी पढ़े, विलियमसन ईथर संश्लेषण अभिक्रिया भी पढ़े, विहाइड्रोजनीकरण भी पढ़े हम। तो विहाइड्रोजनीकरण वहां से क्या था, हाइड्रोजन और हैलोजन निकलता था। उसके बाद आर एक्स की अभिक्रिया एल्केनाइड से, कैसे एल्केनाइड से होता है, सोडियम एल्केनाइड किस प्रकार रिएक्शन करता था, इन सब रिएक्शंस के बारे में हमने पढ़ा, बहुत डिटेल में जाना। तो चलिए आज जो बाकी बचा हुआ रिएक्शन है उसके बचा हुआ हैलोऐल्केन की रासायनिक अभिक्रिया है उसको इस video में टोटली कवर करेंगे। उसके बाद अगले दिन से हेलोएरीन पर चर्चाएं होगी। तो चलिए आज के टॉपिक शुरू करने से पहले आज के लिए मोटिवेशनल कोटेशन आपके लिए। तो जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी में कई इम्तिहान अभी बाकी है, जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी है। अभी तो नापी है बस मुट्ठी भर जमीन, अभी तो नापी है बस मुट्ठी भर जमीन, अभी तो पूरा आसमान बाकी है, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। तो अगर आप जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं और सब लोग चाहता है कि हम बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचे और बहुत कुछ कर लें जिससे हम चले जाएं लेकिन हमारा नाम जरूर रह जाए, तो अगर ऐसा है तो आप सबसे पहले नॉलेज लीजिए, पढ़िए, सीखिए कुछ और तब आगे बढ़िए। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। और सबसे पहला अभिक्रिया आज का है और आपका सीक्वेंस जो रिएक्शन चल रहा है उसमें आठवां रिएक्शन है आपका हॉफमैन अभिक्रिया। हैलोऐल्केन जो है, हॉफमैन एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये जितना भी पढ़ रहे हैं ना हम नेम रिएक्शन और सबसे ज्यादा दो नंबर वाला में जिसे कहते हैं शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन में सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन, इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्या है हॉफमैन अभिक्रिया क्या कहता है, हैलोऐल्केन अमोनिया से अभिक्रिया करके एमीन बनाता है। तो चलिए देखेंगे कि किस प्रकार अमोनिया से यह अभिक्रिया करता है और अमोनिया से अभिक्रिया करके एमीन बनाता है। ये च-, ये जो रिएक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां तो काम आएगा ही दोस्तों, इसके बाद कहां काम आएगा, तो इसके बाद आपको काम आएगा जब एमीन वाला चैप्टर आप पढ़िएगा, वहां पर भी ये चैप्टर बहुत डिटेल में काम आने वाले। तो हॉफमैन अभिक्रिया के एक हैलोऐल्केन लेते आपका चहेता हैलोऐल्केन है C H three C L, ये तो आपका चहेता जानने वाले, ये तो आप जानते ही हैं। तो सी एल है, ये अभिक्रिया करेगा अमोनिया, अमोनिया का फॉर्मूला होता है N H three, ammonia chemical formula होता है दोस्तों एन एच थ्री। ये रिएक्शन करके क्या बनाएगा एमीन। तो एन एच थ्री को इस रूप में लिख सकते हैं एन एच टू और एच, एन एच टू और एच। यहां से क्या होगा, यहां से आपका एक जगह से एच मिलेगा एक जगह से H निकलेगा और दूसरे जगह से Cl निकलेगा, तो यहां से क्या होगा, HCl निकल जाएगा, माइनस हो जाएगा, वहां से बाहर हो जाएगा। अभिक्रिया से HCl निकल करके बाहर हो गया और बना क्या, तो बना आपका एमीन बन जाता है। तो C H three N H two आकर के लगा, H three N H two बना, ये एमीन बना। ये रिएक्शन यही नहीं रुकती है दोस्तों, ये रिएक्शन लगातार आगे बढ़ते रहती है, चलते जाती है। तो फिर क्या होता है, ये सी एच थ्री जो है ना एन एच टू, ये दोबारा हैलोऐल्केन जो अब जब रिएक्शन में आप डालिएगा हैलोऐल्केन और अमोनिया को, तो वो एक ही परमाणु थोड़ी रहेगा, बहुत सारा परमाणु रहेगा। अब ये जो रिएक्शन है ये हैलोऐल्केन और अमोनिया अभिक्रिया करके C H three N H two, ये रिएक्शन यही नहीं रुकता है, ये रिएक्शन आगे की तरफ भी बढ़ती है। दोबारा ये हैलोऐल्केन से रिएक्शन कर लेता है, दोबारा क्या कर लेता है, हैलोऐल्केन से रिएक्शन कर लेता है। इसको आप क्या कर सकते हैं, एन एच और एच के रूप में लिख सकते हैं। यहां से एच निकलेगा, यहां से सी एल, दोबारा ये माइनस एस सी एल होकर के विलयन से अलग हो जाएगा, माइनस एस सी एल होकर के विलयन से अलग हो जाएगा और बनाएगा क्या दोस्तों आपके लिए, तो बनाएगा ये देखिए, अब सी एच थ्री इसका एक बंद और खाली हुआ तो C H three N H बनेगा, इसके अलावा इधर से एक और सी एच थ्री आकर के जुड़ जाएगा। ये रिएक्शन यही नहीं रुकेगा, फिर आगे रिएक्शन बढ़ेगा। ये एक चेन रिएक्शन है, ये एक चेन रिएक्शन है, जिस प्रकार हेलोजन में हो। अब जब हेलोजनीकरण आप निर्माण में पढ़ रहे थे उसी प्रकार का रिएक्शन ये भी है। तो C H three N H C H three ये अभिक्रिया करता है दोस्तों दोबारा किससे, हैलोऐल्केन से, C H three C L से अभिक्रिया करेगा। C H three C L से अगर अब अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, देखिएगा अब यहां रिएक्शन करेगा तो अब देखिए यहां से इस एच को आप इस प्रकार लिख सकते हैं, ये एच और ये सी एल फिर विलयन से बाहर हो जाएगा, एच सी एल बाहर हो गया, निकल गया गैस बन करके। अब क्या हुआ, यहां एन है, इधर भी सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री। अब कहिएगा लेकिन इसके पास क्या है, एन के पास दो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है, दो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इसके पास अभी भी पड़ा हुआ है। ये लोन पेयर क्या करता है, फिर अब फिर एक बार रिएक्शन, अब तो कहिएगा कि हाइड्रोजन नहीं है इसके पास, तब पर भी रिएक्शन करता है। तो किस प्रकार रिएक्शन होगा अगला, और वो अंतिम रिएक्शन होगा इस चेन का, तो किस प्रकार रिएक्शन करता है, सी एच थ्री एन है, सी एच थ्री है, सी एच थ्री है।
अब यहां पर क्या है जी, लोन पेयर अवेलेबल है, ये C H three C L से reaction करता है, C H three C L से reaction करता है ये, और C H three C L से reaction किस प्रकार करता है ये जानते हैं, C H three C L इसके बीच जो एकल बंध बना हुआ है C H three C L के बीच, देखिएगा जरा से, C H three C L के बीच एक एक इलेक्ट्रॉन रखने के फलस्वरूप, एक एक इलेक्ट्रॉन रखने के फलस्वरूप यहां पर क्या हुआ है जी, एकल सहसंयोजक बंध बना है। अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन, अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोरीन लेकर के चला जाएगा तो Cl पर माइनस आ जाएगा। जो इलेक्ट्रॉन लेकर के जाता है उस पर माइनस आता है और जिससे इलेक्ट्रॉन दूर जाती है उस पर प्लस आता है। तो सी एच थ्री क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, सी एच थ्री पर प्लस चार्ज आ जाएंगे और Cl पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो यहां पर क्या होगा, तो सी एच थ्री अब अनाथ हो चुका है, इसके पास कुछ नहीं है, कुछ नहीं होता है तो उसके लिए कोई दूसरा कोई सहारा बन करके खड़ा होता है। तो ये जब देखता है आपका ये जो एमीन है, ये जो एन के ति-, मतलब तीन तरफ सी एच थ्री लगा हुआ है और ऊपर एक साइड क्या खाली लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, ये कहता आओ ये दोनों इलेक्ट्रॉन ऐसे भी हम निकम्मा इलेक्ट्रॉन है ही, ये कोई काम नहीं, ये इसको हम तुम्हें देंगे और तुम मेरे साथ जुड़ो। तो ये किस प्रकार जुड़ता है, तो आता है जब भी इलेक्ट्रॉन इसको लेकर के देगा इसका पॉजिटिव चार्ज समाप्त हो जाएगा, यहाँ एन होगा, पहले से सी एच थ्री था ही, सी एच थ्री इधर भी था, सी एच थ्री इधर भी था, तीन साइड सी एच थ्री है और ये दो लोन पेयर है, दो लोन पेयर दे करके, दो लोन पेयर दे करके इसके साथ सी एच थ्री बंध बना लेगा, इसके साथ आकर के जुड़ जाएगा। तो अब यहां पर हुआ क्या है, यहां पर नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन लेकर के दिया है, नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन लेकर के दिया है, इसलिए यहां पर क्या आ जाएगा, प्लस आएगा। तो जब भी प्लस देखता है जी लपलपाता है और उसके तरफ जाने के लिए, तो जी लपलपा करके तुरंत पहुंचता है। जब भी माइनस को प्लस दिखेगा तुरंत उधर अट्रैक्ट हो जाता है, उधर जाना शुरू कर देता है। तो Cl माइनस यहां से, अब तो विलयन में खाली पड़ा हुआ था, उसका तो कोई दूसरा साथ देने वाला था नहीं। तो हुआ क्या, तो जब भी यहाँ प्लस देखा तो इसका Cl माइनस जी लपलपाया और उसी के तरफ क्या हुआ, बढ़ा, और यहाँ पर आया Cl माइनस हो गया, आकर के Cl माइनस यहाँ पर इसमें आकर्षण हुआ, दोनों आकर के बंध बना लिया। तो जानते हैं प्लस और माइनस जब इकट्ठा हुआ तो दोनों का आवेश खत्म हो जाएगा, तो ये यौगिक आपका बन करके तैयार होगा। यहां पर देखिए क्या हुआ, हॉफमैन अभिक्रिया में हैलोऐल्केन अमोनिया से अभिक्रिया करके, हैलोऐल्केन अमोनिया से अभिक्रिया करके एमीन बनाता है। ये भी क्या है, एक एमीन ही है। तो ये लंबा रिएक्शन चला, ये लगातार कितना जी, अमोनियम तीन हाइड्रोजन था, तीन रिएक्शन वहां हुआ और दो लोन पेयर था, उसने भी रिएक्शन करके एक किसका निर्माण किया, एमीन का निर्माण किया। यहां तक अब टॉपिक में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा और टॉपिक एकदम मक्खन हो ही गया होगा। तो आगे चलिए बात जारी रखते हैं। कहता है एल्किल साइनाइड अभिक्रिया, एल्किल साइनाइड अभिक्रिया जब एल, तो हैलोऐल्केन की अभिक्रिया जब हम हैलोऐल्केन की जब अभिक्रिया पोटासियम साइनाइड से करवा दिया जाता है, तो एक हैलोऐल्केन आप ले लीजिए C H three C L, इसकी अभिक्रिया, इसकी अभिक्रिया अगर करवा दिया जाए, इसकी अभिक्रिया अगर करवा दिया जाए पोटासियम साइनाइड के सी एन से, किससे करवा दिया जाए, पोटासियम साइनाइड के सी एन से करवा दिया जाए तो क्या बनता है, एल्किल साइनाइड बनता है, एल्किल साइनाइड बनता है। तो एल्किल साइनाइड किस प्रकार बनता है ये जानते हैं कि ये दोनों को दोनों क्या है जी, ये एकल बंध से जुड़ा हुआ है, दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन रखे हुए हैं, तो इस दोनों इलेक्ट्रॉन को Cl माइनस लेकर के चले जाएगा। यहाँ पर भी बंध बना हुआ था, Cn अपना इलेक्ट्रॉन दे करके, वो अपना इलेक्ट्रॉन, ये K प्लस और Cn माइनस, K प्लस होता है Cn माइनस होता है, Cn को साइनाइड कहा जाता है, जब C बंध बनाता है तो उसको साइनाइड कहते हैं। तो ये बात है। तो CH3 के साथ आकर के कौन जुड़ेगा, तो इससे दूर होगा इलेक्ट्रॉन, Cl माइनस बनेगा, ये K प्लस बनेगा। तो यहां पर क्या बन के अलग होगा, KCl, क्या बनेगा, KCl बनेगा। और CH3 के साथ, CH3 के साथ CN आकर के जुड़ जाएगा। तो इसी को कहते हैं CH3 एल्किल ग्रुप का है और Cn लगा, इसको कहते हैं साइनाइड। तो दोनों मिलकर के क्या हो जाते हैं, एल्किल साइनाइड बनाते हैं। दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं दोस्तों, एल्किल साइनाइड। तो क्या था, लिखा हुआ था, देखिए हर चीज मिल गया ना आपको। हैलोऐल्केन, ये C H three C L एक हैलोऐल्केन है, इसकी अभिक्रिया पोटासियम साइनाइड से करवाया गया तो आपको क्या मिला, एल्किल साइनाइड मिला। उसके अलावा क्या, अब देखिए जो अभिक्रिया में सिर्फ हम मेजर प्रोडक्ट लिखते हैं, मुख्य उत्पाद को भाषा में लिखा जाता है और माइनर प्रोडक्ट को छोड़ दिया जाता है, सह उत्पाद को भाषा में नहीं लिखा जाता है। तो ये चीज है आपके सामने। उसके बाद अगला रिएक्शन क्या है, तो अगला रिएक्शन है एल्किल आइसोसाइनाइड का निर्माण। एल्किल आइसोसाइनाइड का निर्माण, एल्किल आइसोसाइनाइड कैसे बनाता है। अब यहां था साइनाइड का निर्माण, यहां था साइनाइड, यहां पर है आइसोसाइनाइड। तो फर्क क्या है दोस्तों, दोनों में सीएन ही होता है, जब बंध सीएन बन, अब है सीएन में, जब बंध कार्बन बनाता है तो इसे कहते हैं साइनाइड। जब बंध कार्बन बनाता है तो उसे कहते हैं साइनाइड। और जब बंध, और जब बंध नाइट्रोजन बनाता है तो इसे कहते हैं आइसोसाइनाइड, इसे कहते हैं आइसोसाइनाइड। जब बंध कार्बन बनाएगा दोस्तों तो उसे साइनाइड कहते हैं, और जब बंध, जब बंध कौन बनाएगा जी, नाइट्रोजन बनाएगा, तो उसे हम कहते हैं आइसोसाइनाइड। उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, आइसोसाइनाइड कहते हैं। तो चलिए इस रिएक्शन को देखिए, देखते रिएक्शन क्या कहता है। हैलोऐल्केन जलीय एथेनॉइक, जल में एथेनॉल मिलाइए तो उससे क्या बनेगा, जलीय एथेनॉलिक बनेगा। सिल्वर साइनाइड से अभिक्रिया करके, सिल्वर साइनाइड से अभिक्रिया करके हैलोऐल्केन होगा, तो एक C H three C L haloalkane ले लेते हैं। इसकी अभिक्रिया अब है सिल्वर साइनाइड ए जी सी एन से करवाया जाता है। सिल्वर साइनाइड क्या है, ए जी सी एन से करवाया जाता है। तो क्या बनता है जी, उपस्थिति किसका रहता है, जलीय, जल में एथेनॉल को मिलाया जाएगा तो जलीय एथेनॉलिक, इन प्रेजेंस ऑफ जलीय एथेनॉलिक के प्रेजेंस में इसकी रिएक्शंस करवाई जाती है। जब रिएक्शंस करवाई जाती है तो क्या प्राप्त होता है, एजी, अब है एजी प्लस होता है, सी एन माइनस होता है, ये बात आप जान चुके हैं। ये इसमें प्लस बनेगा, ये माइनस बनेगा, ए जी सी एल इकट्ठा होगा तो यहाँ से ए जी सी एल बन करके ये बैठ जाएगा, ये अवक्षेप प्राप्त हो जाएगा। अब क्या सी एच थ्री के साथ, सी एच थ्री के साथ आइसोसाइनाइड का निर्माण होगा, तो आइसोसाइनाइड का निर्माण होगा तो एन सी लिख देंगे। आइसोसाइनाइड में क्या लिखेंगे दोस्तों, तो एन सी लिख देंगे। तो अभी हमने तीन अभिक्रिया के बारे में चर्चा किया, एक हॉफमैन अभिक्रिया, एल्किल साइनाइड अभिक्रिया और एल्किल आइसोसाइनाइड का निर्माण। अगला रिएक्शन आपका है नाइट्रो एल्केन का निर्माण। ये ग्यारहवां रिएक्शन है और बारहवां रिएक्शन एक और है हैलोजन विनिमय अभिक्रिया। तब जाकर के ये हैलोऐल्केन की रासायनिक अभिक्रियाएं समाप्त हो जाएगी। नाइट्रो एल्केन का निर्माण में क्या होता है जी, तो यहाँ से अलग पार्ट है, ये अलग पार्ट है। तो हैलोऐल्केन सिल्वर नाइट्राइट से अभिक्रिया करके हैलोऐल्केन, एक haloalkane C H three C L, ये आपका चहेता हो गया है। अब इससे इतना बार मिल चुके हैं, इनमें कोई दिक्कत होगा नहीं। तो ये अभी अगर अभिक्रिया कर ले सिल्वर नाइट्राइट से, ए जी एन ओ टू से रिएक्शन कर ले, इसमें ये प्लस होता है, ये माइनस, एन ओ टू माइनस होता है, ए जी प्लस होता है। इसमें जानते हैं कि दोनों इलेक्ट्रॉन जब भी इधर उधर होगा, इस पर डेल्टा पॉजिटिव होता है, इस पर डेल्टा निगेटिव होता है, और इस पर डेल्टा पॉजिटिव होता है, इस पर डेल्टा निगेटिव होता है। और ये दोनों रिएक्शन करके, रिएक्शन करके क्या बनाता है, नाइट्रो एल्केन बनाता है। तो सी एच थ्री जाएगा इसके साथ मिलेगा, सी एच थ्री जा करके अपना जिंदगी एन ओ टू के साथ बनाएगा। किसके साथ, एन ओ टू के साथ बनाएगा।
जिंदगी बना लेगा, अपना जिंदगी खुश कर लेगा और AgCl के साथ मिलकर के AgCl तैयार कर लेगा। तो दोस्तों देखिए halo alkane C H three C L एक हैलोऐल्केन था, इसने सिल्वर नाइट्राइट के साथ अभिक्रिया किया और nitro alkane बनाया। इसको दोस्तों इसको कहते हैं नाइट्रोमेथेन कहते हैं, इसे नाइट्रोमेथेन कहा जाता है। दोस्तों अगला है हैलोजन विनिमय। इसमें क्या होगा, हैलोजन का आदान प्रदान होगा अभिकारक में, जो अभिकारक एक दो अभिकारक होगा अभिक्रिया करने वाला, दोनों में हैलोजन होंगे, दोनों में क्या होंगे, हैलोजन होंगे, और दोनों क्या करेंगे जी, आपस में हैलोजन का आदान प्रदान कर लें, आपस में क्या कर लेंगे, हैलोजन का आदान प्रदान कर लेंगे। तो हैलोजन अभिक्रिया, सॉरी ये जो हैलोजन विनिमय अभिक्रिया भी है, ये भी दो प्रकार के है, एक है swart अभिक्रिया, दूसरा है फिंकस्टाइन अभिक्रिया। तो swart अभिक्रिया क्या कहता है, तो इसमें क्या एक हैलोजन आपके है हैलोऐल्केन, आपका एक हैलोऐल्केन सी एच थ्री। अब इसमें है कि इन अभिक्रिया में एल्किल फ्लोराइड बनता है, इन अभिक्रिया में एल्किल फ्लोराइड बनता है, तो C H three C H three अगर इसमें बी आर से रिएक्शन करवा दें, ए जी ए जी, अब ये होगा सिल्वर, सिल्वर फ्लोराइड की से अभिक्रिया करवाएंगे in presence of acetone, in presence of acetone, इसे कहते हैं, क्या कहते हैं, एसीटोन। एसीटोन का फॉर्मूला दोस्तों ये होता है, सी, इधर भी सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री आकर के लग जाएगा, इसी को एसीटोन बोला जाता है। इन प्रेजेंस ऑफ एसीटोन, तो ये जो है अपने ए जी को, अब ए जी बी आर को लेकर के चले जाएगा और सी एच थ्री के साथ आकर के कौन जुड़ जाएगा, तो सी एच थ्री के साथ आकर के जुड़ेगा सी एच थ्री एफ और यहाँ से ए जी बी आर बन करके निकल जाएगा, ए जी बी आर बन करके निकल जाएगा। हो सकता है इस रिएक्शन में सी एच थ्री आई भी हो, ए जी एफ से रिएक्शन करे in presence of acetone, in presence of acetone, और बना ले सी एच थ्री एफ बना ले, इसके साथ साथ ए जी आई बना ले। ये चीज आपको देखने को मिल जाएगा, ये चीज आपको क्या होगा, देखने को मिलेगा। अगला है फिंकस्टाइन अभिक्रिया। इन अभिक्रिया में एल्किल आयोडाइड बनता है। इस अभिक्रिया में दोस्तों बनता क्या है, तो एल्किल आयोडाइड बनता है। इस अभिक्रिया से आपका बनता है एल्किल आयोडाइड बनता है। तो देखिए किस प्रकार एल्किल आयोडाइड का निर्माण होता है, किस प्रकार एल्किल आयोडाइड का निर्माण होता है। तो एल्किल आयोडाइड इसमें भी क्या होता है कि हैलोऐल्केन अभिक्रिया करता है इन प्रेजेंस ऑफ एसीटोन। तो हैलोऐल्केन आपका यहां पर ले लीजिए सी एच थ्री सी एल है, ये अभिक्रिया करेगा आपका के आई से, K I in presence of acetone, अभिक्रिया करता है के आई से इन प्रेजेंस ऑफ एसीटोन की उपस्थिति में ये रिएक्शंस करता है। तो यहाँ पर जानते हैं डेल्टा पॉजिटिव है, डेल्टा निगेटिव है, ये प्लस होगी, ये माइनस होगी, और यहाँ पर आकर के लग जाएगा। तो यहाँ पर alkyl iodide C H three I प्राप्त होगा। इसके अलावा क्या निकल के अलग हो जाएगा, के सी एल अलग आपका हो जाएगा, पृथक हो जाएगा। अगर C H three C L के जगह अगर बी आर भी ले ले, यहाँ पर के आई ले, in presence of acetone, acetone उपस्थित होगा तो फिर क्या होगा, यहाँ पर भी हैलोजन की अदला बदली होगी, हेरा फेरी देखने को मिलेगा, और सी एच थ्री के साथ कौन आकर के लग जाएगा, आई आकर के लग जाएगा, और आपका के बी आर प्राप्त हो जाएगा। आपका क्या दोस्तों प्राप्त हो जाएगा, तो के बी आर. तो आज नाइट्रो एल्केन का निर्माण, हैलोजन विनिमय और एल्किल आयोडाइड अभी पढ़े, इससे पहले भी आ, इससे पहले भी हम बहुत सारा अभिक्रिया पढ़े। तो सभी अभिक्रियाओं को जितना भी हैलो, हैलोऐल्केन की रासायनिक अभिक्रिया था उसको आज हमने बहुत बढ़िया से समाप्त कर लिया, पूरा पूरा फिनिश हो। आज तो चैप्टर तो फिनिश अभी नहीं हो रहा है, सिर्फ हैलोऐल्केन वाला पार्ट था वो आपका फिनिश हो गया। और वहां पर जो जितना चीज था हैलोऐल्केन में उसका नामकरण से लेकर के उसको बनाते कैसे हैं और उसका रासायनिक अभिक्रिया किस किस से होता है, किस प्रकार का नया पदार्थ बनता है, इन सब के बारे में हमने बहुत डिटेल में पढ़ा। अब अगले वीडियो से चर्चा होगा हेलोएरीन का। अब हेलोएरीन का नामकरण तो जानते ही हैं आप, और हेलोएरीन अब किस प्रकार बनाया जाएगा तो हेलोएरीन के निर्माण के बारे में पढ़ेंगे, और हेलोएरीन के जब निर्माण पढ़ लेंगे, उसकी भी रासायनिक अभिक्रिया पढ़ेंगे, तब जाकर के हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों आपको? अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ-साथ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।